Hello everyone, welcome to our CSE academy YouTube channel. आज के इस लेक्चर में हम लोग डिफरेंट कंडीशन के लिए DFA डिज़ाइन करेंगे। तो इसमें जनरली हम लोग एग्जैक्टली वाले कंडीशन को देखेंगे। टोटल थ्री कंडीशन होता है, जिसमें फर्स्ट एग्जैक्टली हो गया, सेकंड एटलीस्ट हो गया और थर्ड एटमोस्ट के प्रॉब्लम्स आते हैं। तो इस वाले लेक्चर में हम एग्जैक्टली वाले प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। इसके आने वाले वीडियोस में बाकी के दो टॉपिक्स हम लोग कवर करेंगे। तो चलिए देखते हैं प्रॉब्लम और इसको डिज़ाइन करने का तरीका देखेंगे। तो इस तरीके का प्रॉब्लम गिवन रहेगा। देखिए फर्स्ट प्रॉब्लम को रीड करेंगे। For alphabet A comma B, एक alphabet गिवन है जिसमें टू सिंबल है ए एंड बी। हमें DFA कंस्ट्रक्ट करना है। Construct DFA that accept the set consisting of, ये देखिए यहाँ पे टोटल फोर प्रॉब्लम्स है, एक एक प्रॉब्लम को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो चलिए फर्स्ट प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। फर्स्ट आप क्या करोगे, फर्स्ट प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। यहाँ पे DFA डिजाइन करने के पहले alphabet डिफाइन करेंगे, alphabet का सिंबल लिखेंगे ए कॉमा बी। इसके बाद में हमें कंडीशन देखना है। देखिए all strings with exactly two A's, इसमें एग्जैक्टली टू एज आना चाहिए। Exactly two A's means number of A only two होना चाहिए, ना ज़्यादा होना चाहिए ना ही कम होना चाहिए, एग्जैक्टली टू आना चाहिए। अब अगर मैं यहाँ पे लैंग्वेज लिखता हूँ, लैंग्वेज इस कंडीशन के अकॉर्डिंग अगर मैं लैंग्वेज डिफाइन करता हूँ तो देखिए कैसा रहेगा ये लैंग्वेज, कौन कौन सी स्ट्रिंग का कलेक्शन होगा। तो टू ए एग्जैक्टली टू ए होना चाहिए। देखिए ये स्ट्रिंग इस लैंग्वेज में रहेगा, यहाँ पे इस तरीके का भी स्ट्रिंग वैलिड होगा, इसमें इस तरीके का भी स्ट्रिंग वैलिड होगा, क्योंकि बी का कंडीशन यहाँ पे मेंशन नहीं है। जो कंडीशन में नहीं होगा, जो सिंबल कंडीशन में नहीं होता है वो एनी नंबर ऑफ हो सकता है, और एनी नंबर के लिए सेल्फ लूप लगाना है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे ए हो गया, कितने ए है, टू ए, इसमें भी टू ए प्रेजेंट है और इस वाले स्ट्रिंग में भी टू प्रेजेंट है। इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं ए बी और ए बी, बी कितने भी नंबर ऑफ टाइम्स हो सकता है, बट स्ट्रिंग में एग्जैक्टली टू होना चाहिए, वो कहीं पे टू ए हो, स्टार्टिंग में हो, कंटेनिंग में हो या एंडिंग में हो। तो इसके लिए हमें DFA डिजाइन करना है। तो यहाँ पे हम लोग ट्रांजिशन डायग्राम ड्रॉ करेंगे। देखिए ट्रांजिशन डायग्राम में स्टेट्स होना चाहिए और DFA के लिए मिनिमम स्टेट्स होना चाहिए। तो देखिए लॉजिक क्या रहेगा हमारा, जो कंडीशन है एग्जैक्टली का, यहाँ पे टू है, तो आप क्या करो टू ए ले लो आप इनिशियली टू ए। इसको रिकॉग्नाइज करने के लिए कितने स्टेट्स होने चाहिए, वन टू और थ्री। तो थ्री स्टेट्स इनिशियली हम लोग ड्रॉ करेंगे, वन टू और थ्री। यहाँ पे ट्रांजिशन में ए, ए के बारे में बोला गया है ए, फर्स्ट वाला state इनिशियल रीनेम करेंगे क्यू जीरो, क्यू वन और क्यू टू।
यहाँ तक क्लियर हो गया। अब आगे देखेंगे, अब मुझे यहाँ पे फाइनल state डिसाइड करना है। फाइनल state थ्री स्टेट्स है हमारे पास, इन थ्री में से कौन सा state फाइनल होगा वो लॉजिक हमें देखना है। सिंपल देखिए, Q0 पे कोई भी कोई भी ए नहीं आया। जब हम Q1 पे जाएंगे तो 1A को प्रोसेस कर चुके होंगे, 1A, और जब आप Q2 पे जाओगे तो 2A, एग्जैक्टली 2। जैसा देखिए यहाँ पे इधर 0A, इस state पे 1A और इस state पे 2A, एग्जैक्टली 2A, 2A दिख रहा है। 2A वाला state कौन सा है, Q2, तो Q2 को हम फाइनल state बना देंगे, ये हटा देंगे, फाइनल state हो गया। बट ये DFA अभी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ट्रांजिशन यहाँ पे ईच एंड एवरी state से कंप्लीट होना चाहिए, alphabet में जितने सिंबल है सबके लिए। तो ए का ट्रांजिशन है, अब हम बी यहाँ पे ट्रांजिशन कंप्लीट करेंगे। पहले मैं बी का ट्रांजिशन अप्लाई कर देता हूँ। देखो बी क्या रहेगा, एनी नंबर ऑफ टाइम के लिए ईच एंड एवरी state पे आप सेल्फ लूप अप्लाई कर देंगे बी का। ये मैंने सेल्फ लूप अप्लाई कर दिया। अब आप चेक करो क्या ये DFA है। ईच एंड एवरी state से चेक करेंगे, Q0 से ए और 1 का ट्रांजिशन, यहाँ पे ए और बी का 1 ट्रांजिशन, Q1 ए और बी का 1, Q2 बी का, बट ए का ट्रांजिशन नहीं है। अब ए का ट्रांजिशन क्या होगा, तो देखिए यहाँ पे एक भी 2A आने के बाद में एक भी एक्स्ट्रा ए आया तो वो एक्सेप्ट नहीं होना चाहिए। तो अब हम लोग क्या करेंगे, डेड state लेंगे। क्या लेना है, डेड state. Q3 और डेड state पे सेल्फ लूप अप्लाई करेंगे ए कॉमा बी। अब जितने भी मिसिंग ट्रांजिशन है वो डेड state पे अप्लाई करोगे। देखिए यहाँ पे ए का मिसिंग है तो ए का ट्रांजिशन हमने कहाँ पे अप्लाई कर दिया, डेड state पे। आप इधर भी state लिख सकते हो। तो ये सिंपल सा प्रोसीजर है, बहुत ही सिंपल है। इस तरीके से आप कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। जो कंडीशन गिवन रहेगा एग्जैक्टली हम क्या करेंगे, उतने सिंबल के लिए इनिशियल state ड्रॉ करेंगे, जो कंडीशन में मेंशन नहीं उसका सेल्फ लूप अप्लाई करेंगे और लास्ट में ट्रांजिशन को कंप्लीट करने के लिए डेड state का कंसेप्ट यूज करेंगे। यहाँ तक सबको समझ में आ गया। अब हम लोग सेकेंड वाले प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले प्रॉब्लम देखेंगे। देखिए यहाँ पे कंडीशन गिवन है all string with exactly three A. Exactly क्या है, थ्री एज है यहाँ पे। फर्स्ट alphabet डिफाइन करेंगे ए कॉमा बी, यहाँ पे then condition exactly exactly three A's होने चाहिए, मींस नंबर ऑफ ए कितने होने चाहिए, थ्री। अब हमें यहाँ पे लैंग्वेज लिखना है, आप ये ऑप्शनल होता है, लैंग्वेज लिख सकते हो। थ्री एज आ गया यहाँ पे, बी का कोई कंडीशन नहीं है। यहाँ पे मैंने लिखा ये लैंग्वेज, ये स्ट्रिंग हो गया, A B A B A so on, बस स्ट्रिंग में एग्जैक्टली थ्री ए प्रेजेंट होना चाहिए। इसका ट्रांजिशन डायग्राम ड्रॉ करेंगे तो देखिए ट्रांजिशन डायग्राम के लिए इनिशियल कितने स्टेट्स होने चाहिए, अगर थ्री है तो फोर स्टेट्स। मैं फर्स्ट state लूंगा, ट्रांजिशन में क्या आएगा ए, क्योंकि ए के लिए मुझे, मुझे डिजाइन करना है। नेक्स्ट state ट्रांजिशन में ए आएगा, नेक्स्ट state ट्रांजिशन में आपको क्या लिखना है ए, ये हो गया। फर्स्ट वाला state इनिशियल होगा, रीनेम करेंगे Q zero, Q one, Q two और क्यू थ्री। लास्ट वाला एग्जैक्टली का कंडीशन है तो लास्ट वाला फाइनल क्यू, क्यू की यहाँ पे अगर आप इसको फाइनल बनाओगे तो जीरो ए, ये one A, two A, three A, exactly three A ये फाइनल state हो गया। अब ईच एंड एवरी state से सेल्फ लूप अप्लाई करेंगे रिमेनिंग सिंबल का, बी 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 और यहाँ पे आएगा बी। क्या ये DFA है, चेक करेंगे। ईच एंड एवरी state से एग्जैक्टली वन ट्रांजिशन होना चाहिए for each input alphabet. Q zero से ए और वन का वन ट्रांजिशन, क्यू वन ए और बी का वन ट्रांजिशन, क्यू टू ए और बी का one transition, Q three B. But Q three से ए का ट्रांजिशन नहीं है। ए की ट्रांजिशन को कंप्लीट करने के लिए हम लोग डेड state के कंसेप्ट को यूज करेंगे। डेड state नॉन फाइनल होता है, सेल्फ लूप होता है। अब यहाँ पे जो ए का ट्रांजिशन है वो आप डेड state पे अप्लाई कर दोगे। तो इस तरीके से आपको DFA बनाना है, इसका आप टेबल भी बना सकते हो। अब हम लोग थर्ड वाले प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। देखिए थर्ड वाला problem, all string with exactly one B. यहाँ पे कंडीशन क्या है, exactly one B. First alphabet define करेंगे जिसमें टू सिंबल है। कंडीशन यहाँ पे है एग्जैक्टली, एग्जैक्टली वन बी। क्या one B, number of B कितना होना चाहिए, वन। लैंग्वेज डिफाइन करेंगे, लैंग्वेज में वन बी ही आना चाहिए एग्जैक्टली। ये वैलिड है, ए बी भी वैलिड है, बी ए स्ट्रिंग भी वैलिड है, बी ए ए भी वैलिड है, सो ऑन। इस तरीके से स्ट्रिंग में ओनली वन बी प्रेजेंट होना चाहिए, एग्जैक्टली वन बी प्रेजेंट होना चाहिए। अब इसके बाद हम ट्रांजिशन डायग्राम ड्रॉ करेंगे। तो देखिए ट्रांजिशन डायग्राम अगर वन लेंथ है, यहाँ पे वन बी है तो टू स्टेट्स होना चाहिए। कौन सा सिंबल मेंशन है, बी के लिए बोला जा रहा है बी, ये हो गया हमारा इनिशियल state क्यू जीरो और इसके बाद में क्यू वन, ये बी हो गया। अब आप फाइनल state बनाओ, ये वाला एग्जैक्टली वन बी, यहाँ पे, यहाँ पे जीरो है, इधर वन, एग्जैक्टली वन बी हो गया। अब ट्रांजिशन को कंप्लीट करने के लिए बी का तो ट्रांजिशन हो गया, आप ए के ट्रांजिशन के लिए सेल्फ लूप एक एनी नंबर आ सकता है, ये ए हो गया, ये हो गया। इसके बाद में आप क्या करो, सेल्फ लूप लगाने के बाद में ट्रांजिशन कंप्लीट करना है। क्यू जीरो से ए और बी का वन है, क्यू वन से ए का वन है, बट बी का ट्रांजिशन नहीं है। अगर मैं बी का सेल्फ लूप अप्लाई कर दूंगा तो एनी नंबर ऑफ बी हो जाएगा। अब आपको एक एक्स्ट्रा state लेना है, डेड state, जिस पे सेल्फ लूप होगा, और यहाँ से बी का जो मिसिंग ट्रांजिशन है हम अप्लाई कर देंगे और इसको नेम दे देंगे Q2। क्या हो जाएगा? Q2। इस तरीके से डिजाइन करना। अब हम लोग फोर्थ वाले प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ पे कंडीशन है all string with exactly three symbol. क्या है? थ्री सिंबल। तो फर्स्ट अल्फाबेट डिफाइन करेंगे जिसमें टू सिंबल है, ए कॉमा बी। कंडीशन यहाँ पे एग्जैक्टली एग्जैक्टली थ्री सिंबल्स। क्या गिवन है यहाँ पे? कोई सिंबल मेंशन नहीं है, थ्री सिंबल लिखा हुआ है और यहाँ पे थ्री रहेगा। अब इसके लैंग्वेज को पहले हम डिफाइन करेंगे। थ्री सिंबल्स होना चाहिए, ए भी होना चाहिए, हो सकता है, बी भी हो सकता है। एग्जैक्टली थ्री सिंबल, देखिए यहाँ पे भी three symbol, A B A इसमें भी three symbol, B A A इसमें भी थ्री सिंबल, सो ऑन। अब DFA का ट्रांजिशन डायग्राम हम ड्रॉ करेंगे। थ्री यहाँ पे है, यहाँ पे थ्री है तो स्टेट्स कितना होगा इनिशियली? फोर states, वन टू थ्री और फोर। ट्रांजिशन इसी तरीके से आपको डिफाइन करना है। अब देखिए यहाँ पे ट्रांजिशन में कौन सा सिंबल आएगा, क्या कोई सिंबल मेंशन है इसके पहले के जैसा? ए बी मेंशन है? नो। जब सिंबल, जब यहाँ पे कोई स्पेसिफिक सिंबल मेंशन नहीं रहेगा आपको बोथ सिंबल लिखना है, A comma B, A comma B, A comma B. ये हो गया थ्री सिंबल। देखो ए भी आ सकता, बी भी आ सकता, ये one symbol, two symbol, three symbol. तो ये मेरा फाइनल state हो जाएगा। इसको रीनेम कर देंगे Q zero, Q one, Q two और क्यू थ्री यहाँ पे। अब आपको सेल्फ लूप अप्लाई नहीं करना है क्योंकि ट्रांजिशन ऑलरेडी यहाँ कंप्लीट हो गया। अब क्यू थ्री पे ट्रांजिशन कंप्लीट करने के लिए डेड state का कंसेप्ट यूज करेंगे। Extra state A comma B, ये क्यू फोर हो जाएगा। यहाँ से ए और बी का मिसिंग ट्रांजिशन है, आप कहाँ पे अप्लाई कर दोगे? डेड state पे अप्लाई कर दोगे। तो इस तरीके से हमें DFA डिजाइन करना है। आने वाले लेक्चर में एटलीस्ट और एटमोस्ट के स्ट्रिंग के लिए हम लोग DFA डिजाइन करेंगे। Thank you so much.